ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रों सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचरधरमिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यूराशीफले 15 मैं 2022 रहीवार का दिन है वैशाक माहा के शुकल पक्ष की चतूरदशीत थी है लेकिन इस दिन चंद्रोदई व्यापीनी पूर्णिमा होने से इस दिन सत्ति वरत पूर्णिमा रहेगी वरत की पूर्णिमा इसी दिन रहेगी जो भक्त जन माताएं मेहने पूर्णिमा का अवरत करते हैं उनको इसी दिन पूर्णिमा का अवरत करना चाहिए यानि वरत की पूर्णिमा इसी दिन रहेगी स्वाती नामक नक्षत्र होगा तथा तुला राशी में चंद्रमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसानदाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो पान खाकर के यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की शाम को साड़े चार बजे से शुरू हो करके छे बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मंगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला की राहुकाल का नड़े आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहो के राजा सुरी देव जो की मेस राशी में रहेंगे लेकिन सुबह नो बचकर के तेरा मिनट से सुरी देवता राशी परिवर्तन करने जा रहे हैं व्रशब राशी में सूरी देवता प्रवेश कर जाएंगे, व्रशब संक्रांती इसी दिन मानी जाएंगी, तथा चंद्रमा जो की तुला राशी में रहेंगे, मंगल गरह कुम्ब राशी में, बुद्ध गरह व्रशब राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो की मीन इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार इस ग्रह स्थिती के अनुसार व्रशप करक कण्या व्रश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां महाभाग गिशाली रेने वाली है इन पांच राशी वालों को रुका हुआ पैसा मिलने का उत्तम सयोग प्राप्त होने वाला है स्थाई संपत्ती याने भूमी भवन वाहन से भी इनको लाप प्राप्त हो सकता है इसके अलावा इनके घर परिवार में शुव एवं मंगलिक कारिक्रम की योजनाभी बन सकती है कुल मिला करके इन पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दग वीडियो को अंतितक जरू देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासीगी पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेष योगदान रहेगा इस समय आर्थिक स्थिती उचित बनी रहेगी भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदे कुस कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अधिक्टा हो सकती है अपनी भावगता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चाट ग्रह स्थितियां कुछ विपरित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाई में सिर्फ वर्तमान गतिविदियों पर आपको ध्यान देना चाहिए महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप्रसिद्ध होगा और उपाई के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक सामाजिक तथा समय का सदुप्योग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगे लें देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे यह समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है करक्षतर में आई के सादनों में ब्रद्धी होगी इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं नजदी की मित्र की सला आपके लिए फाइदेमंद साबित होगी उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फुल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोक्री मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी धार मकारम तथा अध्यात में गती विधियों में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंदेन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वार्णी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वन नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इनरने गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है बहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुक्री पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा खरीदारी होगी समय अच्छे से वितित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवारत था व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परंतु अपने विरोधियों की गटी विदियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फेमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आपका प्रभावस्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतीत करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी समाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी, खनपान से संबंदित, व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम व्यक्तितों तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाप से खुशी आपको महसूस होगी अपने आपको तरो ताजा आप महसूस करेंगे कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ साथ गायित्व आपको निभाना होगा निवेशंबंदी मामलों में ज़्यादा वैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने हुए हैं उपाय के रूप में गाय को हरी घांस या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं शांती पूर्ण तरीके से निपढ़ जाएंगे तथा आपका विनम्र स्वभाव लोगों में तारीफ का कारण बनेगा अध्यत्मिक क्षित्र के प्रतिया आपका रुजान और अधिक बढ़ेगा परन्तु कभी-कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे-बिठाएं कि रोप भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा औ अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविष्य को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिल चस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशकता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आप आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रका नहो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना चाहिए योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अविश्य कर ले तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर पर भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास पर यहास तथा मनोरंजन संबंधी कारियों में आपका समय वर्टीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत संबंधी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी प्रतिभा वक्षमता को निखारने का अउसर प्राप्त होगा समाज में आपकी किसी विशेस उपलब्धी को लेकर के चर्चाएं रहेगी जिसे मन में उमंग वरी रहेगी किसी महत्वपूर्ण यात्रा का योग बन रहा है और उपाई के रूप में माता लक्षमी जी को प हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अबश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार क साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद